जब हमने जाना कि अंशो का नर्गमन किस प्रकार किया जाता है तो वहाँ पर हमने तीन दशाएं देखी एक तो एक मुष्ट राशी प्राप्त कर लेने के अधार पर दूसरा किस्तों में राशी प्राप्त करने के अधार पर और तीसरा रोकड के अत्रिक्त अन्य प्रतिफल तो अब हम देखेंगे कि तीसरी कंडिशन क्या है रोकड के अत्रिक्त अन्य प्रतिफल के अधार पर जब अंशो का निर्गमन किया जाता है तो कौन सी परिस्थितियां होती है क्या स्थिति होती है जब हमको रोकड के अत्रिक्त अन्य प्रतिफल के अधार पर अंशो की निर पहली दशा ये है कि संपत्यों को क्रह करने पर विक्रिताओं को प्रतिफल में अंश दे देना जैसे 50,000 रुपए मुली का एक पनीचर खरीदा गया और इसके बदले 1000 रुपए वाले 50 अंश उसको दे दिये गया तो यहां पर यह मान लिया जाएगा कि हमने अंशों के बदल अंशों के रा अंश जो है वो उतने मुली के अंश उसक्ति को दे दिये जिससे कि हमने फर नीचर खरीदा था दूसरी कंडिशन कई बार बनती कि वैवसाय करने के बदले जिससे हम जेनरेल लेंटरी की पोस्टिंग करते हैं तो हम देखते हैं कि वैवसाय क्रे किया तो इंजीनियर है प्रबंधक है जो टेक्नीशियन है उनको उनकी सेवाओं के बदले हम कैश में सैलरी ना देकर या कैश में उनका जो भी प्रतिफल है उसको ना देकर बदले में हम उतनी ही मुले के कुछ अंश दे दें तो यह कुछ ऐसी दशाय बनती है जब नगत के तरिक यह प्रतिफल के बदले में आंशो का निर्गमन करते हैं आये इससे समंदित कुछ पंजी प्रविश्टिव पर एक नजर डाले अन्य प्रतिफल के बदले अंश देनी पर जब संपती के क्रेय के लिए अन्शो का भुकतान किया जाता हो रोकड के अत्रिक्त अन्य प्रतिफल के संबन में कौन-कौन सी प्रविश्टियां के जाती है आईए अब इस पूरी विधी पर आधारित कुछ क्रियात्मक प्रश्णों को हल करते हैं दीपशिखा कंपने इंदोर ने प्रती मशीनरी स्टोर से एक मशीन 80,000 रुपए में खरी दी तता इसका भुकतान 30,000 रुपए नगत और 10 रुपए वाले पूरदत 500 अंशों में किया जाना है आवश्यक जनरल प्रविष्टिया दीजिए यहां हमारे सबसे पहली प्रविष्टिय जो होगी वो मशीनरी को खरीदने से सम्मनित होगी जो कि होगी मशीनरी अकाउंट डेबिट टो प्रतीक मशीनरी स्टोर 80,000 से बिंग मशीनरी परचिस उसके बाद हमको प्रतीक मशीनरी स्टोर को पेमिंट करना है और यह पेमिंट जो है वो हमको 30,000 कैश करना है तो जब हम 30,000 cash payment करेंगे तो यहाँ पर हमारी general entry होगी प्रतीक machinery store account debit to cash account being cash paid 30,000 अब क्योंकि हमको 5,000 अंशो में 10 रुपय के हिसाब से 50,000 रुपय जो है वो share से payment करना है तो इसके लिए हमारी पंजीप्रविस्टी हो जाएगी प्रतीक machinery store account debit to share capital account being share issued for purchase of machinery 50,000 10 रुपय वाले 11,000 10% premium पर company के प्रवर्तकों को उनकी सेवाओं के बदले निर्गमित किये गए आवश्यक पंजीप्रविस्टी कीजिए यहाँ पर हम देखते हैं कि जो shares हमने निर्गमित किये हैं वो 11,000 share है और 10% premium पर निर्गमित किये गए है तो यहाँ पर हम पंजीप्रविस्टी करते समय premium क्योंकि एक प्रकार का लाभ है हमारे लिए तो उसको credit करते हुए हम प्रमोटर्स को यहाँ पर प्रेमित करेंगे तो यहाँ हमारी पंजीप्रविस्टी हो जाएगी promoter's account debit to share capital account to security premium account being issue 1000 full paid share of 100 each at premium of 10% तो यहाँ पर क्योंकि 11000 अंश है और एक अंश जो है वो दस रुपय का है तो promoter's account debit में हो जाएगा और यहाँ पर हम देख रहें कि 10% premium है और यह जो शेयर निर्गमित किये गया है वह प्रवर्टकों को उनके सिवाओं के बदले premium के साथ निर्गमित किये गया है तो यहाँ पर हमारी जो premium की राशिया जाएगी वह जाएगी एक हजार अंशो पर वह हो जाएगी एक हजार अंशो पर सौ रुपय की साबसे एक लाख और क्योंकि इसका दस प्रतिशत हमको premium देना है तो एक लाख का दस प्रतिशत यानि कि 10,000 रुपय जो वह प्रीमियम की राशिय हो जाएगी और टोटल जो प्रमोटर को पेबल अमा नर्गमित के तरण्या लिमिटेट के पुस्तुकों में जन्राल प्रवस्ट्री केजिए यदी एंश 20 प्रतिशत premium पर नर्गमित किया गया हो और यदी एंश सम मुली पर नर्गमित किये गया है तो सबसे पहले हम वह प्रविस्ट्या करेंगे जब अंशो को 20 प्रतिशत premium पर निर्गमित किया गया हो तो यहां हमारी जेनरल एंट्री होगी मशियनरी एकाउंट डेबिट टू तनिश्क लिमिटेड बिंग मशियनरी पर्चास से मशीनिया पर पर्चास की गई है और अब जब हम उनको पेमिंट करेंगे तो हम यह ध्यान में रखेंगे कि 20% प्रेमि जो है वह प्रेमियम पर निर्गमित किये गया है यह शेयर और 600 शेयर जो नंबर ऑफ शेयर है यहाँ पर वह 600 है तो सबसे पहले हम यहाँ पर अंशों की संख्या निकाल लेंगे कि कितने अंश हैं तो यहां हम प्रश्ने में देख रहे हैं कि साप लाग बीस अजार रुप जाए तो वह 20 रुपया उसमें एक्स्ट्रा जुड़ जाएगा यानि कि वह शेयर 120 रुपय का हो जाएगा तो इस आधार पर हम नंबर ऑफ शेयर अगर कैलकुलेट करते हैं कि वास्तों में अंशों की संख्या क्या थी तो हम कैलकुलेट करेंगे इसको 720,000 divided by 120 तो 6000 जो है वो नंबर ऑफ शेयर समको मिल गए 6000 शेयर हमारे पास थी तो इसके कोडिंग हम यह सेकेंड एंट्री पास कर लेंगे तनिश लिमिटेड डेबिट तो शेयर कापिटल अकाउंट तो सिक्यूरिटी प्रीमियम अकाउंट तो शेयर कापिटल में हमारी जो अमांट आएगी व 1,20,000 और यह टोटल अमांट 7,20,000 तो यहां पर क्यूंकि साथ लाग 20,000 में मशिनरी खरीदी गई है और सम मूली यानि कि सौ रुपए पर ही अंशो को अगा निर्गमित किया जाता है तो साथ लाग 20,000 को हम हंड़िट से डिवाइट कर देते हैं तो यहां पर हम देखते हैं कि 7,200 शियर हमने इसू किये हैं अब इनकी जुनरल एंट्री हम करेंगे मशिनरी एकाउंट डेबिट तो तनिश के लिमिटेट 7,20,000 से बिंग मशिन पर्चेस और जब पेमिंट के हम एंट्री करेंगे जबकि हमको फेस वैल्यू पर यानि हंड 20,000 बिंग 7,200 शियर इसूट एड़ पर जेट लिमिटेड ने एक मशिन 49,600 रुपय में नीरस ट्रेडर से खरीदी जिसका भुकतान 10 रुपय वाले अंशो में किया गया निम्दे दशाओं में पंजी प्रविस्टिया कीजिए पहला जब 10 प्रतिशत प्रीमियम पर इस प्रश्ण में जब हम पहले कंडिशन में जरले पात करेंगे जब 10 प्रतिशत प्रीमियम पर अंशो का निर्गमिन किया गया तो इस में सबसे पहले हमको यह पता लगाना होगा कि वास्तों में निर्गमित किया गया अंशो के संख्या क कितनी थी तो निर्गमित किया गया अंशो के संख्या पता लगाने के लिए हम क्योंकि हमारे पास ढ़ब 400 का वह एक अंश रुपे का है और 1 के में 10 प्रतिशत्त प्रीमियम पर अगर उसको नि're करते हैं तो दस रुपए का दस प्रतिशत यानि की एक रुपए उसमें अत्रिक्त जुड़ जाएगा क्योंकि प्रीमियम की राशी एड़ हो जाती है तो यह जो शेयर है वह हो जाएगा ग्यारा रुपए का और अब हम यहां पर देख रहे हैं कि हमने जो पैसे हमने जो मशी मशीनरी खरीदी है वह मशीनरी है 49,600 रुपए की और इस पर अगर हम 11,000 रुपए की हिसाब से निर्गमित करते हैं यानि कि 49,600 डिवाइड़ बाई यानि कि 39,600 डिवाइड बाई 11 हम करते हैं तो 3600 जो नंबर आफ यह हम को पता चल जाएगा कि 3600 को निर्गमित किया गया था तो यहां पर हम एंट्री पास करेंगी सबसे पहले मशीनरी अकाउंट डेबिट टू नीरस ट्रेडर्स अकाउंट और क्यूंकि उसकी सेलिंग प्राइड जो है वो है 39,600 तो यहां हम अमाउंट लिगेंगे 39,600 लेकिन सेकेंड हमारी जो एंट्री होगी अमाउंट तु शिर क्यापीटल एकाउंट्टो शिकूरिटी प्राइम प्राइम अकाउंट और यहां पार धियान रखना है कि 3600 शियर हमने इस्जू किये हैं 10 पर्संट प्रृम्यम पर तो क्योंकि 3600 और थायर दिया आजिए उसका टैन परशंट हम प्रेमियम हैं यहां पर तो यह स 6,000 का 10% याने 3600 और ये टोटल 39,600 जो है वो नरेस्ट रेडर को पेड हो जाएगा बिल्कुल इसी तरह जब हमको 10% डिस्काउंट पर पे करना होगा तो हमको यहां पर सबसे पहले फिर वही बात बता लगानी है कि वास्तों में अंशो की संख्या कितनी थी तो यहां पर हम द रूपीज का 10% याने कि 1 रूपीज अगर हम 10 में से माइनस कर देते हैं तो एक जो शेयर है वो 9 रूपीज का हो जाता है और अब जब हम 39,600 डिवाइड बाइन करते हैं तो हम देखते हैं कि हमने 4400 शेयर यहां पर 8 रूपी है अब 4400 शेयर को ध्यान में रखते हुए हमको यहां पर entry प्रास करनी है तो इस second condition में पर्स्ट रेंटरी हो जाएगी नीरज अकाउंट डेबिट टुदि अधीड टुनी बिक मशीन री पर्चाउंट तो फिर्स्ट में तो किसी प्रकार का कोई परविरतर नहीं आएगा लिकिन second रेंटरी में जब हमको 10 परसंट डिसका और अमाउंट हमको लिखना है क्योंकि हमने देखा कि 4400 शेर हमने इस्यू किये हैं और एक शेर जो है वो 10 रुपीज का है तो टू शेर कापिटल एकाउंट क्रेडिट साइड में 4400 इन्टू 10 यानि कि 44,000 के अमाउंट आएगी और इस 44,000 का क्योंकि 10% डिस्काउंट है तो यहां पर डिस्काउंट वान इस्यू अप्षियर 44,000 का 10% 4400 आएगा और दोनों का जो डिफ्रेंस है 44,000 माइनस 4400 दोनों का जो डिफ्रेंस है यानि कि यहां पर हम देखते है कि 39,600 जो है वो नीरेस्ट को पे हो जाएगा एक सीमित दायत वाली कंपनी ने विक्रम ट्रेडर से 72,000 रुपए मुल्य की संपत्ती खरीदी उसके भुकतान में 100 रुपए मुल्य के पूरदत्य सामान ने अंश निर्गमित किये पंजी प्रविष्टिया देजिए यदि अंश निर्गमित किये हो पहला सम मुल्य पर दूसरा बट्टे पर तिसरा प्रीमियम पर संपत्ती खरीदने पर यहां पंजी प्रविष्टि की जाएगी क्योंकि यहां पर 72,000 के संपत्ती खरीदी गई है और उसके बाद इसके भुक्तान के प्रविष्टिया करनी है तो सबसे पहले हम संपत्ती को खरीदने के प्रविष्टि कर लेंगे 72,000 से सेकेंड एंट्री जब हम विक्रम टेडर्स को एक्विटी शेयर कापिटल देंगे और कंडिशन यह है कि फेस वैल्यू पर एड पार यह प्यमिंट किया जाएगा यानि कि पूरा का पूरा 72,000 को दिया जाएगा तो इस कंडिशन पर यहां पर जनरल एंट्री होगी विक्र करने पड़ेंगे इसलिए क्योंकि एक शेयर की वैल्यू है तो 72,000 के लिए हमको 72,000 के लिए हमको 720 शेयर इशुट करने पड़ेंगे सेकंड कंडिशन में जबकि इस 72,000 को हमको 10% डिसकाउंट पर अगर पेमिंट करना है इस कंडिशन में जेनरल एंट्री होगी विक्रम टेडर्स अकाउंट डेबिट डिसकाउंट अकाउंट डेबिट तो एकुटी शेयर कैपिटल अकाउंट और 72,000 पर हम यहां पर देखत क्या है टो यहां पर क counterparts working knowledge कर लेंगे सबसे पहले मैं रेखेंगे कि अंशो की संख्या क्या थी तो कि संख्या ग्याद करने के लिए जिसकी पहरे भी देखा था कि क्रय पर discuss सबोर्य पर nahe यानि कि 720 शेयर आएगी सेकेंड कंडिशन में अगर बट्टे पर निर्गमें तर्शों की संख्या हमको काल्कुलेट करनी है तो क्योंकि 100 रुपीज का शेयर है और उस पर हमको 10 परसेंट यानि की 100 का 10 परसेंट यानि 10 रुपीज अगर हमको बट्टा देना है तो इसके जो नेट अमांट होगी वह होगी 100 माइनस 10 इक्वल टू 90 रुपीज और जब हम 72,000 जो टूटल अमांट है इसके उसको 90 नंबर आप शेयर 90 से डिवाइड करेंगे तो अंशों की संख्या हमको 800 मिल जाएगी 800 शेयर हमको यहां पर मिल जाएगे और अब यह हम देखते हैं कि 800 जो शेयर से उस पर अगर 90 रुपए जो है वह देने हैं हमको तो 800 शेयर पे 90 रुपए के हिसाब से 72,000 विक्रम ट्रेडर के काउंट के डविट साइड में आ जाएगा और इन्हीं 800 शेयर पे 10 रुपए जो है वह बट्टा हो जाएगा 10 प्रतिशत याने की 100 का 10 प्रतिशत 10 रुपए बट्टा हो जाएगा तो आठ अजार रुपए बट्टे के मांच हुझाएगी और टोटल 800,000 शेयर क्याप槟ल हो जाएगी इसी प्रकार करेंगे प्रीमियम पर जाफ्पर करेंगे तो मेंब पहले प्रीमियम पर निर्गमी तन्शो की संख्या निकाल लेंगे और प्रीमियम पर निर्गमी तन्शो की संख्या के लिए हमको 20 परसेंट यानि 20 रूपीज उसमें प्रीमियम एड हुआ है तो टोटल जो शेयर हो है वो हो जाएगा 120 रूपीज का तो अब जब हम 72,000 को 120 से डिवाइड करेंगे तो हमको यह पतर चल जाएगा कि नंबर आफ शेयर जो है वो है 600 शेयर तो अब इस 600 शेयर के बेस पे हम यहा क्यापिटेल एकाउंट टू कुटिश च्रेयर प्रीमियम एकाउंट यहां पर हम देखेंगे कि 600 शेयर है और एक तो हमारे प्रीमिम के क्रेडिट में 60,000 आ जाएगा दूसरा हमें आपके एख देखते हैं कि 600 शेयर है और एक शेयर पर 20 रूपीज प्रीमियम एया तो 12,000 ह हमारा प्रीमिम की अमाउंट हमारी यहां पर आ जाएगी और उसके बाद हम आप देख रहें कि 72,000 विक्रम टेडर में डेबिट साइड में आ जाएगा